आज मैं बनाड़ी हूं घूगनी काला चना इसके लिए हमें प्याज अद्रक लशून टमाटर काला चना नमा खल्दी धनिया पाउडर ये सारे चीजे जोरत होती है उसको बढ़ाने के लिए सबसे पहले हमें एक जार में लशून की कली चाल पाच डाल दिये शाप करके उसक मिट्वा और तीन लाल मिच याल दाल दें थोरीशी एक चमम झाला जीरी उँझी सब्चाना हो लेंगे मिए म हमानने कर जानो-प्रछान लुट दें चल uniqueness अच्छा को कि आप देंख सकते हैं में पयाज की कलर ब्राउन हो गया इसे हम तंमाटर दाल दी है त्यपनेंगे उसके बार जो में स्वाधन ईशा नमक डाल दिये हैं एक चमच खल्डी डाल दिये अब इसको हम सारे मशाले को दो-तिर मिनट चलाएंगे अच्छी तरह से अब इसमें दो तेट पत्ता हमने दो के साफ़ डाल दिए और जो हमने काला चना राद भर दीन होके रखी थी ओवी डाल दिए अब हमें यह सारे इस तीजियों को अच्छी तरह से मिलाएंगे इसको हम कुकर की लीड को लगाएंगे नहीं सिर्फ ढगड़क के ऊपर से ही फुरी दो-दो मिनित बाद रहता है कि अच्छी तरह से इसको चलाएंगे इसको हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से ओयल से हो आप देख सकते मेरी वाह म्हिलत प्रेट हो रही है इसमें अब इसमें यह मिल चलना कर भूनी हुई हो गहिए हम लशुन डाल दे हैं दो लशुन में भड़ी थी इसले हम आहप हफिस कर दिये है दो लशुन को दो के साथ रखे इसमें डाल दिये थाबूत आसि उपर छों पार से हम पारिशा दल के लिए हैं अब इस को कुकर को हम कर तो इसको सब चीजों को अच्छी तरह से मिला देंगे जो पानी लशून जो सारे सामेट गडियों को अच्छी तरह से हम मिलाके अब कुकर के लखन को हम बंद कर देंगे इसको हम फूल आच में एक सिटी देने के बाद 15-20 मिल शीम में पका लिए को मेरी रेसिपिक ऐसी लगी तो कुदिंग बहुत टेस्टी बनती है इसको आप किसी के भी साथ खा सकते हैं यह नास्ते में एक हेल दी नास्ता होता है इसको आप मुर मुरे के साथ रोटी के साथ चावल के साथ किसी के भी साथ खा सकते हैं